हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है सत्ताईस अगस्त 2022 और आज की चौदह इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहली अपडेट के साथ। तो ये रही पहली अपडेट। हिमाचल में पिछले कल की बात करें तो चार हज़ार चार सौ पिछहत्तर यहाँ पे जो है पर्सन टेस्टेड हुए हैं, एक सौ सत्तावन उनमें से पॉजिटिव रिपोर्ट हुए हैं और एक सौ छियालीस की रिकवर्ड हुए हैं यानी कि ठीक हुए हैं, छः जो हैं यहाँ पे एडमिट हुए हैं, ग्यारह डिस्चार्ज हुए हैं। और टोटल एक्टिव केसेस की बात करें तो एक हज़ार चार सौ इक्कीस यानी कि चौदह सौ इक्कीस जो है एक्टिव केसेस हैं। तो ये दोस्तों अभी तक की लेटेस्ट अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही। तो दोस्तों फर्जी डिग्री मामले में मानव भारती विश्वविद्यालय के सात सौ छात्रों की मार्कशीट का सत्यापन शुरू। निजी शिक्षण संस्थान विनियामक आयोग ने हाईकोर्ट के निर्देश पर गठित की है कमेटी। चार हज़ार छः सौ विद्यार्थियों का भविष्य अधर में लटका है सत्यापन न होने से। तो यहाँ पे फर्जी डिग्री मामले में फंसे हिमाचल प्रदेश के भारत मानव भारती विश्वविद्यालय एम बी यू के सात सौ छात्रों की मार्कशीट का सत्यापन शुरू हो गया है। राज्य निजी शिक्षण संस्थान विनियामक आयोग ने हाईकोर्ट के निर्देशानुसार जांच के लिए कमेटी गठित कर दी है। डिटेल मार्कशीट सर्टिफिकेट यानी कि मार्कशीट का सत्यापन न होने से एम बी यू के पास चार हज़ार छः सौ विद्यार्थियों का भविष्य अधर में लटका हुआ है। तो गत दिनों हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश ए ए सैयद और न्यायाधीश ज्योत्सना अग्रवाल दुआ की खंडपीठ ने जांच कमेटी गठित कर मार्कशीट का सत्यापन करने के आदेश दिए थे। विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों की मुश्किलों को देखते हुए अदालत ने ये आदेश दिए थे कि विश्वविद्यालय पर फर्जी डिग्रियां बांटने का आरोप है। पुलिस विशेष जांच टीम मामले की पड़ताल कर रही है। ऐसे में मानव भारती विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों को प्रमाण पत्र नहीं मिल पा रहे हैं। बाईस अगस्त को सरकार ने कमेटी गठित करने की जानकारी हाईकोर्ट को दी थी। अब जो है सात सौ विद्यार्थियों को अपनी ने अपनी मार्कशीट जांचने के लिए आवेदन किया है। तो एम बी यू की तैंतालीस हज़ार डिग्रियाँ मिली हैं फर्जी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। सड़क छिहत्तर सड़कों पर आवाजाही अभी भी बंद, छब्बीस ट्रांसफार्मर, आठ पेयजल योजनाएं प्रभावित। तो दोस्तों अभी भी जो है छिहत्तर सड़कों पर आवाजाही बंद है, ट्रांसफार्म ट्रांसफार्मर भी बंद है, आठ पेयजल योजनाएं प्रभावित हुई हैं। सोमवार को प्रदेश भर में खिली धूप, आज भी मौसम मिला जुला बना रहने के आसार, चंबा और मंडी में नुकसान ज़्यादा। तो प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में शुक्रवार को मौसम साफ रहा। बारिश का दौर थमने के बाद खिली धूप में भूमि सिकुड़ने से भूस्खलन के मामले बढ़े हैं। शुक्रवार को प्रदेश में नब्बे मकान और पच्चीस गौशालाएँ क्षतिग्रस्त हुई हैं। तो ये आप इधर देख सकते हो दोस्तों। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। सस्ता रिफाइंड सरसों तेल देने का प्रस्ताव मंजूरी के लिए भेजा, दस से बारह रुपये कम हो सकते हैं दाम। प्रदेश सरकार ने हाल ही में किए थे टेंडर। तो यहाँ पे हिमाचल में साढ़े उन्नीस लाख राशन कार्ड धारकों को मिलता है सस्ता तेल। हिमाचल प्रदेश के राशन कार्ड धारकों धारक परिवारों को डिपुओं में सरसों का और रिफाइंड तेल सस्ता मिलेगा। इनके दाम में 10 से 12 रुपए की कमी आने की संभावना है। वर्तमान में सरकार बीपीएल परिवारों को एक सौ चौंतीस रुपये, गरीब रेखा से ऊपर एपीएल को एक सौ उनतालीस और करदाताओं को एक सौ उनचास रुपये प्रति लीटर तेल उपलब्ध करवा रही है। तो सरकार ने हाल ही में सरसों तेल के टेंडर किए थे। सरसों तेल में पाँच और रिफाइंड तेल में तीन कंपनियों ने भाग लिया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। एक्सीलेंस कॉलेज संजौली में छात्रावास फीस में पंद्रह सौ रुपये तक की बढ़ोतरी। कॉलेज प्रशासन ने पहले तेईस सौ रुपये सालाना की थी वृद्धि, विरोध के बाद भी की कम। तो दो किस्तों में जमा करवा सकते हैं फीस को, और ये फीस अभी फिर से यहाँ पे पंद्रह सौ तक की बढ़ोतरी यहाँ पे कर दी गई है। जो एक्सीलेंस कॉलेज संजौली है वहाँ पे दस हज़ार सात सौ रुपये वार्षिक होगी अब फीस। तो एनुअल फीस अब जो है दस हज़ार सात सौ रुपये होगी। और छात्रावास सुविधा के लिए छात्रों को अब वार्षिक दस हज़ार सात सौ रुपये फीस चुकानी होगी। पहले ये फीस बानवे सौ रुपये थी। और पूर्व में कॉलेज प्रशासन ने शुल्क में जो है तेईस सौ रुपये की बढ़ोतरी करने का निर्णय लिया था, लेकिन विरोध के बाद इसे काम कर कम करके पंद्रह सौ रुपये कर दिया था। तृतीय वर्ष के करीब पचासी छात्र छात्रावासों में रह रहे हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। सचिवालय में चतुर्थ श्रेणी के अट्ठाईस पद दैनिक आधार पर भरे संघ, तो ये यहाँ पे कहा गया है। और इधर आप देख सकते हो लोकसभा अध्यक्ष आयोग के अध्यक्ष जो सदस्य हैं उन्होंने शपथ यहाँ पे ली है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। भूमि मालिकों को बिना सूचित किए ही केंद्र सरकार के नाम कर दिए इंतकाल। फोर लेन के लिए इंतकाल दर्ज करवाने के लिए बनाए गए दोहरे मापदंड। केतपुर नहर चौक मनाली फोर लेन भूमि अधिग्रहण मामले में एक और उल्लंघन। तो केतपुर नहर चौक Manali four lane two lane four lane two lane निर्माण के लिए अधिकृत की गई भूमि के इंतकाल केंद्र सरकार के नाम के लिए एनएचआई की भू अधिग्रहण इकाई ने दोहरे मापदंड अपनाए हैं। शुरू से विवादों में रहे फोर लेन निर्माण में अब एक और अधिनियम का उल्लंघन हुआ है। भू मालिकों को सूचित किए बिना केंद्र सरकार के नाम जमीन कर दी गई है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, बोर्ड परीक्षाओं की तिथि बदलने पर विचार करे प्रदेश सरकार। तो दोस्तों कल ही ये आया था आ, सुनने में कि ये जो है यहाँ पे जल्दबाजी कर रहे हैं। अभी देख रहे थे इसमें क्या है। तो यहाँ पे बैठक में बोर्ड की ओर से परीक्षाओं की तिथि पर विरोध दर्ज कराते हुए इस बदल, इसको बदलने की मांग है। और इसी जो है इसी बीच बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं कक्षा की असेसमेंट परीक्षाओं का शेड्यूल जारी कर दिया है। और महासंघ ने छः सितंबर से प्रस्तावित परीक्षाओं और प्रैक्टिकल के तारीखों को आगे बढ़ाने की मांग की है। बैठक के दौरान प्रातः महामंत्री डॉक्टर मामराज पुंडी ने मुख्यमंत्री मुख्य मांगों से शिक्षा मंत्री से अवगत कराते हुए कहा कि असंबंधित अध्यापकों के लिए नीति बनाई जानी चाहिए। तो ये यहाँ पे आ, कहा जा रहा है दोस्तों।
और ये यहाँ पे कुछ अपडेट है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट। और आजकल दाखिलों की प्रक्रिया जारी है, स्कूलों में खेल प्रतियोगिताएं भी जारी हैं। इसी बीच दसवीं ने दसवीं बोर्ड और बारहवीं की कई असेसमेंट परीक्षाओं का शेड्यूल जारी कर दिया है। तो इसको जो है आगे तिथियों को बदलने के लिए यहाँ पे विचार कर प्रदेश सरकार ऐसा यहाँ पर कह रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, मंडी में नया विश्वविद्यालय खुलने से इकडोल में प्रवेश का फंसा नया पेच। तो यहाँ पर अपनी तय परिधि से बाहर होगा प्रवेश या नहीं, इस पर लेना होगा फैसला। तो विश्वविद्यालय H P U S P U Mandi जो है, विश्वविद्यालय मंडी के खुलने से इकडोल में नए सत्र दो हज़ार बाईस तेईस के लिए यूजी और पीजी डिग्री कोर्स की प्रवेश प्रक्रिया शुरू नहीं हो पा रही है। यूजीसी के डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो के विश्वविद्यालय की नई परिधि से ही छात्रों की प्रवेश प्रक्रिया प्रवेश दिए जाने की शर्त प्रवेश प्रक्रिया शुरू करने में आड़े आ रही है, जिसे एचपीयू इकडोल अब सात जिलों में से ही छात्रों को प्रवेश दे पाएगा। अच्छा, तो अभी इसका भी नोट दोस्तों नोटिफिकेशन आना है, ठीक है। एचपीयू में आधी हो जाएगी छात्रों की संख्या, घटेगी आय, इकडोल के लिए मुश्किल होगा परीक्षाओं और पीसीपी संचालन। तो प्रोफेसर संजू करोल बने इकडोल के निदेशक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, एसओएस के विद्यार्थी उनतीस अगस्त तक जमा करवाएं फीस। परीक्षा शुल्क आठवीं, दसवीं और जमा दो के परीक्षार्थियों ने जमा नहीं करवाई है फीस। तो उनतीस दोस्तों इसके लिए लास्ट डेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही, जेईई मेंस दो हज़ार बाईस की दो हज़ार बाईस की बाधित परीक्षा के लिए और मौके नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी को कथित तौर पर तकनीकी गड़बड़ियों की वजह से बाधित हुई आईआईटी जेईई मेंस परीक्षा दो हज़ार बाईस के अतिरिक्त सत्र आयोजित करने का निर्देश देने की मांग वाली याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया है। नेक्स्ट अपडेट ये रही, करुणामूलक नौकरी के लिए योग अभ्यर्थियों को निर्धारित समय में करना होगा आवेदन, और अगर ये आवेदन निर्धारित समय के अंदर नहीं किए जाते हैं तो उसी स्थिति में करुणामूलक आधार पर नौकरी नहीं मिलेगी। एलएलबी कोर्स की तीसरी सूची जारी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, यूजीसी ने 21 विश्वविद्यालयों को फर्जी घोषित किया, अधिकांश दिल्ली यूपी के, और हिमाचल में हिमाचल का एक भी विश्वविद्यालय नहीं है। तो ये दोस्तों उधर आप देख सकते हो लिस्ट में। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, एनआईटी में पीएचडी के लिए इकतीस को इकतीस अगस्त को प्रवेश परीक्षा, सिविल इंजीनियरिंग समेत चौदह विभिन्न विभागों में होगी पीएचडी की परीक्षा, साठ सीटों के लिए शोधार्थियों का किया जाएगा चयन। ठीक, और आठ सितंबर को निकलेगा परिणाम पीएचडी की सीटों के लिए, और लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के आधार पर चयन करेगी कमेटी। तो ही ये दोस्तों आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। और बाकी बीएड के लिए कल से आवेदन स्टार्ट हो चुका है सेकंड राउंड की काउंसलिंग के लिए, और मैंने बता भी दिया किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो और कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, वो सब कुछ मैंने वहाँ पे बताया हुआ है, ठीक है। बाकी यही थी दोस्तों आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.